दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, काश इंडिया का हर Founder एक बार इस video को देख ले, रियलिटी ऑफ Onpassive. दोस्त, जब मन कमजोर होता है परिस्थितियां समस्या बन जाती है, जब मन स्थिर होता है परिस्थितियां चुनौती बन जाती है, मगर जब मन मजबूत होता है तो यही परिस्थितियां अवसर बन जाती है। जिंदगी अगर हमें 100 बार कारण दे रही है रोने के लिए, तो हमें जिंदगी को दिखाना है कि हमारे पास 1000 कारण है मुस्कुराने के लिए। दोस्त, अब निश्चय ही founders का भाग्य चमकेगा। हम सब सफल उड़ान भर चुके हैं। किसी Founder की जिंदगी एक चौथाई गुजरी है और किसी की आधी गुजरी है या उससे कुछ अधिक। यह जैसे तैसे गुजरना था गुजर चुका है दोस्त। अब बाकी बचे कोरे पन्नों पे हम वो कहानी लिखने वाले हैं जिसका हम खुद भी कल्पना नहीं किए हैं। जो हमें नहीं मिला वो बेहतर नहीं था, और जो है अभी वो बेहतर है, और जो अब मिलने वाला है वह बहुत ही बेहतरीन है। कठिन से कठिन समय की चुनौती भी केवल धैर्य और हिम्मत से जीती जा सकती है। दोस्त, निखरता वही है जो पहले सबसे ज्यादा बिखर चुका होता है। हमारे पास वो शब्द नहीं है जिससे मैं इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन के सीईओ मिस्टर एस को धन्यवाद कह सकूं, उनका शुक्रिया कर सकूं, जिसने वैसे चीजों का सृजन किया जिससे वैसे लाखों लोगों जो भीड़ का हिस्सा बने थे, एक गुमनाम जिंदगी, एक परेशान जिंदगी जी रहे थे, अचानक से जीरो से हीरो बना दिया, मिट्टी से हीरा बना दिया। अब विश्वास करो दोस्त, हम सभी रियल में ये सब बनेंगे नहीं बल्कि बन चुके हैं। दोस्त, सीईओ एस ऐसा काम कर दिए हैं जिसकी कल्पना तक दुनिया नहीं कर सकती। हम आप सोच भी नहीं सकते जितना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन Onpassive होने जा रहा है। दरअसल हमारे कल्पनाओं से भी ये बाहर का चीज है। हम इसके बारे में अभी तक जो भी सोचे हैं, चाहे प्रोडक्ट हो, इसका मार्केट हो या फिर इनकम हो, उससे बहुत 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 बड़ा है। और ये जो मैं कह रहा हूं आने वाले 1 से 2 महीने में देख भी पाएंगे आप। दोस्त, हम किसी भी चीज के बारे में जैसा सोचते हैं वैसा ही नजर भी आता है हमें। अगर हम सोचते हैं कि Onpassive हमारा लाइफ का सबसे बेस्ट डिसीजन है तो रियल में बेस्ट डिसीजन है, और हमारे बेस्ट डिसीजन होने के 100 कारण भी ढूंढ लेंगे हम। अगर हम ये सोचते हैं कि यह गलत ऑर्गेनाइजेशन है तो इसके गलत होने के भी हम कई कारण ढूंढ लेते हैं। यानी जैसा हम सोचते हैं वैसे ही चीजों को ढूंढते भी हैं और ठीक वैसा ही वो नजर भी आने लगता है हमें। आप किसी चीज को किस नजरिए से देखते हैं इस पे डिपेंड करता है उसका सही या फिर गलत होना। अगर आप सोचते हैं कि Onpassive बहुत छोटा है तो छोटा ही है, और अगर आप ये सोचते हैं कि Onpassive बहुत बड़ा है तो रियली यह बहुत बड़ा है। अब जब हम किसी को सुन नहीं सकते, उस पर विश्वास नहीं कर सकते, तो फिर तो जैसा हम सोचते हैं ठीक वैसा ही है Onpassive. अब आप Onpassive के बारे में क्या सोचते हैं ये आप जान रहे होंगे, मगर इतना तो तय है कि उसके बारे में जैसा सोचते होंगे आप वैसा ही नजर भी आता होगा ये। अब सवाल ये उठता है कि फाउंडर्स लॉन्चिंग के लिए, अर्निंग के लिए इंतजार कब तक करें? कोई तो एक डेट होना चाहिए। दोस्त, आपको शायद पता होगा, मैं अपने पूर्व के कई वीडियो में इस बात का जिक्र किया हूं कि 2022 फाउंडर्स के सफलता का वर्ष होगा, उपलब्धि का वर्ष होगा, उनके बहुत बड़े अचीवमेंट का वर्ष होगा। अब आप बोलेंगे कि इसका मतलब दिसंबर 2022 तक सब कुछ हो जाएगा? बिल्कुल नहीं दोस्त, नवंबर दिसंबर कुछ नहीं, अगस्त तक सारा कुछ फाइनल हो जाने हैं। प्रोडक्ट लॉन्च, ग्लोबल लॉन्च और अर्निंग भी। वैसे तो 40-45 दिन में ही बहुत कुछ देखेंगे आप। किसी भी आईटी कंपनी के लिए उसका डेटा सेंटर बहुत महत्व रखता है। अब इसकी एक एक कड़ियां डेटा सेंटर से जुड़ते जाएंगे। हम सब रियली बहुत ही खुशकिस्मत हैं दोस्त, इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन के संस्थापक सदस्य हैं जो लाखों लोगों के कल्याण के लिए ऊपर वाले ने प्लानिंग रचा है, उसे पूर्ण करने के लिए सीईओ एस को अपना माध्यम बनाया है। बस वही काम सीईओ कर रहे हैं। जिसके भाग्य में रियल सक्सेस लिखा होगा बस वही फाउंडर बन सकता है। यहां जबरदस्ती कोई किसी को नहीं बना सकता। अभी मेरी बातों से आप सहमत हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, क्योंकि जैसी आप सोच रहे होंगे ठीक वैसा ही बिलीव भी करेंगे मेरी बातों पर। लेकिन आने वाले कुछ ही दिन बाद मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आज अगर असहमत भी हैं तो कल 100% सहमत जरूर होइएगा और फिर कहिएगा अब और किसी को नहीं, सिर्फ Vijay prakash को सुनना है। और यह भी हमारे लिए गौरवान्वित करने वाली बात होगी दोस्त। रियल में Onpassive में बहुत कुछ हो रहा है। मैं कोई सीईओ या ग्लोबल लीडर या एलसी मेंबर नहीं हूं जो आपको मोटिवेट करूंगा। मैं पहला यूट्यूबर हूं जो फाउंडर्स के आवाज को भी समय-समय पर उठाते रहा हूं। मैं तो बस आपको विश्वास दिलाना चाह रहा हूं कि हम लोग बिल्कुल सही ट्रैक पर हैं। हमारी जिंदगियां रियल में यहां बदलने जा रही है। हम यहां रियल में कामयाब हो रहे हैं। हम यहां रियल में बहुत बड़ा अचीवमेंट लेने जा रहे हैं। दोस्त, किसी भी कंपनी के लिए उसके सार्वजनिक होने से पहले ही अपने डेटा सेंटर के उपलब्धि को हासिल करना उसे दुनिया का नंबर वन बनाता है। इसके कुछ प्रोडक्ट तो इस महीने से अगले महीने तक ऐसे आने वाले हैं जिससे देखकर पूरी दुनिया हैरान हो जाएगी। बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए और देखते जाइए Onpassive के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को और आप अपने भी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को। अब समय कहां लगने हैं, हम सफलता के बहुत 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 करीब आ गए हैं। रही फाउंडरशिप पोजीशन क्लोज होने की बात, तो दोस्त ये भी इस मंथ से अगले मंथ तक बिल्कुल बंद हो जाना चाहिए।
अब आप ये सवाल मत करने लग जाइएगा, आपको ये सब सीओएस ने बताया है क्या? दोस्त विश्वास कीजिए, मैं जितना बताया हूं उससे बेहतर और समय से पहले सब कुछ होने जा रहा है। आप हमेशा इस बात पर यकीन रखिए कि जो आने वाला है वह बीते कल से बहुत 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 बेहतरीन होगा। हालांकि फाउंडर्स भी कम रेस्पेक्ट नहीं दिए हैं Onpassive को, और वो भी अभी तक बिना कोई इनकम मिले। उनके रात की आखिरी और सुबह की पहली सोच अगर कुछ है तो वह है सिर्फ Onpassive. इतना अधिक उम्मीद लगा लिए हैं सभी Onpassive से। दोस्त पूरा का पूरा 100% हमारे उम्मीद पर खरा उतरेगा Onpassive, और वो भी बहुत जल्दी, रातों रात अब भाग्य चमकने वाले हैं फाउंडर्स के। मैं स्पेशली ये उन लोगों के लिए वीडियो बनाया हूं जो हमेशा कमेंट्स में लिखते हैं, सर मैं घर का खर्च चलाने के लिए अपना जमीन बेच दिया हूं, सर मेरे ऊपर काफी कर्जे हो गए हैं, हर महीने ब्याज देना भी मुश्किल होता है। कोई लिखता है अगर Onpassive से इनकम नहीं आया तो मेरे पास सुसाइड के अलावा कोई चारा नहीं है। और भी बहुत कुछ बहुत लोग लिखते हैं। दोस्त Onpassive से मिलने वाले लाभ को देखते हुए मैं ऐसे लोगों के अंदर की उम्मीद को अपने वीडियो के माध्यम से तब तक जिंदा रखना चाहता हूं जब तक इससे इनकम ना आने लगे। और ये तो बस अब कुछ ही दिनों की बात है, अब तो दिखना भी शुरू हो जाएगा और मिलना भी शुरू हो जाएगा। बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपके जीवन में खुशियों का रंग जरूर भरेगा Onpassive. आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।